Friends welcome to my channel novelexplain. इस वीडियो में मैं I like your pheromone manga का नेक्स्ट पार्ट एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। I hope आपने लास्ट पार्ट इसका देख लिया होगा। तो हमने लास्ट चैप्टर में देखा था जो शाहदवान है उसके मंथली एग्ज़ाम ख़त्म हो जाते हैं और वो सॉन्ग से बोलता है कि मैं अभी अपना फ़ोन लेकर आ रहा हूँ और हम साथ में क्लास स्किप करेंगे। और जैसे ही वो जाते हैं तो वहाँ पर टीचर होती है, तो फिर वो हमारे लूशो को कन्विंस करने की कोशिश करता है कि वो जाकर उसका फ़ोन ले आए। तो पहले तो लूशो नहीं मानता, तो जो तुआन है बहुत ही क्यूटली उससे बोलता है ना, तो जो लूशो है उसे देख रहा होता है। तो इस चैप्टर में हम देखते हैं जो लूशो है वो सोच रहा है अपने मन में कि अनएक्सपेक्टेडली जो इस तरह से भयानक दिखने वाला लड़का जब भी वो थोड़ा सा वल्नरेबल एक्ट करता है ना तो वो काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्टफुल रहता है, मतलब मेरे ऊपर उसका बहुत ही इफेक्ट पड़ता है। तो क्योंकि ना हमारा जो दुआन है वो एक ओमेगा है और उसकी क्यूटनेस का पूरा असर हो जाता है लूशो पर और उसके जो pheromones हैं वो रिलीज़ होने लगते हैं। तभी जो दुआन है उसे ये फील होता है और उससे बोलता है ठीक है अगर तुम नहीं हेल्प करना चाहते तो मत करो, और वो वहाँ से जाने लगता है। तभी लूशो उससे पीछे से शोल्डर पे हाथ रखता है और उससे बोलता है कि वेट। तभी दुआन सोचता है कि क्या इसने अग्री कर लिया, और फिर वो बोलता है अगर ठीक है अगर तुम ऐसे जाना चाहते हो ना जल्दी करो क्योंकि सॉन्ग ना मेरा वेट कर रहा है नीचे और तुम्हें तो पता है उसे किसी का वेट करना इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता और फिर वो मुझे डांटने लगेगा। तभी वो उसके हाथ को पीछे करता है तो लूशो अपने हाथ को देखने लगता है जो उसने अभी अभी टच किया होता है। तो लूशो उससे बोलता है कि हाँ उसका टेम्पर काफ़ी ज़्यादा है। तभी हम नेक्स्ट डे का सीन देखते हैं। दुआन और बाकी सब लड़के ना बोर्ड के सामने होते हैं तो वहाँ पर उनका रिज़ल्ट आ जाता है और जो हमारा दुआन है वो काफ़ी ज़्यादा हैप्पी हो जाता है और वो सोचता है कि इस मंथली एग्ज़ाम में एक्चुअली में मैंने हंड्रेड रैंक किया है। और तभी सॉन्ग उसके पीछे से आता है और उससे बोलता है कि शाहदवान क्या तुमने सीक्रेटली कुछ किया है जो कि मुझे नहीं पता है। तो दुआन उससे बोलता है कि नहीं। तभी दुआन बोलता है कि नहीं मैंने ऐसा वैसा कुछ भी नहीं किया और किसी का सहारा नहीं लिया, ये सारी मेरी पर्सनल स्ट्रेंथ का नतीजा है। तो यहाँ पर सॉन्ग का कहने का मतलब था कि कहीं उसने बैकडोर यूज़ नहीं किया ना। तो दुआन काफ़ी तराकी उसे मना कर देता है और वो बोलता है ये सब मेरे हार्डवर्क का नतीजा है। तभी वो मार्क्स की फ़ोटो क्लिक करता है और अपनी मम्मा को भेजने लगता है और तभी वो देखने लगता है उसकी मम्मा ने उसे मैसेज किया होता है कि मुझे पता था कि तुम ऐसा कर लोगे, तुमने बहुत ही अच्छा काम किया। और फिर उस वो लिखती हैं कि तुमने क्या मुझे अपने स्कूल इसीलिए भेजे हैं क्योंकि तुम वहाँ पर रहना चाहते हो डॉर्मेट्री में। तो यहाँ पर जो दुआन है उसे यस में आंसर कर देता है। तभी वो जाने लगते हैं तो सॉन्ग उनसे बोलता है कि जब से स्कोर आया है ना तो मुझे लगता है क्लास टीचर अभी फिर से हमारी सीटिंग को रीअरेंज करेंगे, चलो चलती हैं और जाके देखते हैं कि कहीं उन्होंने हमें सेपरेट तो नहीं कर दिया। तो वो दोनों वहाँ से जाने लगते हैं। तभी हम क्लास में सीन देखते हैं जो उनकी टीचर है ना वो बोल रहे होते हैं कि क्लासमेट्स जो भी अभी सीट चेंज कर रहे हैं ना जल्दी से मूव करो क्योंकि मुझे कुछ बोलना है, सभी को कुछ इन्फॉर्म करना है। तभी फिर वो इन्फॉर्म करने लगते हैं कि नेक्स्ट वीक स्कूल में एक जो स्पोर्ट मीटिंग अटेंड होने वाली है तो उस जो भी स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हैं वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और फिर वो बताते हैं कि लास्ट ईयर हमारा सिर्फ स्कोर थोड़ा सा ही पीछे था स्पोर्ट्स क्लास के थ्रू आउट, तो अगर इस बार ना हमारा अच्छा तुमने हार्ड वर्क किया तो हमारी क्लास स्पोर्ट क्लास को हरा सकती है। तभी टीचर बोलती है तभी वहाँ पर जो लड़का है ना वो टीचर की बात सुन के बोलता है कि टीचर जाओ, मैंने सुना है जो क्लास टीचर है ना उन्हें बोनस मिलेगा जिनकी जो रैंक है वो फर्स्ट आएगी। तो आगे टीचर जाओ बोलते हैं कि हाँ अगर मुझे बोनस मिला ना तो फिर मैं तुम्हें अच्छा सा मील ट्रीट करूँगी। तभी सभी लड़के चेयर करने लगते हैं कि टीचर जाओ की मील के लिए हमें जल्दी से साइन करना होगा। तभी दूसरा लड़का बोलता है वो सब तो ठीक है, लेकिन थ्री थाउजेंड मीटर की जो रेस है वो कौन करने वाला है। तभी वो किसी का नाम रिकमेंड करता है। तभी दूसरा लड़का बोलता है कि हम ना रिले रेस के लिए ब्रदर लू पे डिपेंड हो सकते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा रिलायबल है। तभी दूसरा लड़का बोलता है कि हाँ class monitor definitely sign up करेगा तो बहुत ज़्यादा हमें प्रॉफिट होगा, मतलब हम जीतने के चांसेस हैं ना वो बढ़ जाएंगे। तभी हम देखते हैं दुआन सॉन्ग के पास होता है और वहाँ पर जो सॉन्ग है ना वो दुआन को बोलता है कि दुआन भी बुरा नहीं है, अगर वो हाई जंप करने का और लॉन्ग जंप करने का ट्राई करे तो मुझे लगता है वो भी फर्स्ट आ सकता है। तभी दूसरा लड़का बोलता है कि हाँ हाँ मैंने भी आ, सोच रहा हूँ कि ऐसा वर्क करेगा। तभी वहाँ पर खड़ा लड़का बोलता है कि हाँ ये तो बहुत ही अच्छा है, जो स्कूल का हंक है और स्कूल का बुली दोनों ही साथ में लाइन अप करेंगे, ये तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग होगा। तभी सभी लोग बातें करने लगते हैं। तभी सॉन्ग पीछे से देखता है जो चैन है ना वो अपने डेस्क सेट कर रहा होता है उनके पीछे। तभी सॉन्ग सोचता है कि ये चैन यहाँ पर अपना टेबल क्यों लगा रहा है, क्या ऐसा हो सकता है। तभी वो पीछे देखता है तो वहाँ पर ना लूशो भी होता है, मतलब हमारा क्लास मॉनिटर। इसे देख के ना सॉन्ग है ब्लश करने लगता है और फिर वो चैन से बोलता है कि तुम लोग क्या यहाँ पर बैठने वाले हो। तो चैन बोलता है कि हाँ हम कभी लास्ट रो में नहीं बैठे हैं, तो तुम मुझे ये बताओ क्या यहाँ पर फ़ोन से गेम खेलना सेफ़ रहेगा। तो सॉन्ग बहुत ही हैप्पीली उसे बताता है कि हाँ यहाँ पर बहुत ही सेफ़ रहेगा। तभी सॉन्ग ना दुआन के कान में चिल्लाता है कि क्लास मॉनिटर हमारे पीछे बैठे हैं। तो हमारा जो चैन है ना उसकी चिल्लाने की आवाज़ से ना थोड़ा सा आवाज़ करता है और उसे बोलता है तुम इतना ज़ोर से क्यों चला रहे हो। तभी दुआन उससे बोलता है कि हाँ मैंने देख लिया है। तभी जो सॉन्ग है ना दुआन से बोलता है कि क्या मुझे अपने जो बैक हेयर हैं उसे कट कर देने चाहिए, उसे शॉर्ट करना चाहिए। तभी जो सॉन्ग है ना वो दुआन के पीछे नेक की ओर देखता है और उसे बोलता है कि दुआन तुम्हारे तो हेयर पहले से ही शॉर्ट है और तुम्हारी नेक पूरी तरह से एक्सपोज हो रही है। तभी फिर वो उसे स्माइल करते हुए उसे छेड़ता है कि तुम्हें पता है जो नेक होती है ना उनके ऊपर ग्लैंड्स होते हैं ओमेगा के, और तुम्हें पता है जो अल्फ़ा की आइज़ में वो ओमेगा का लव होता है और तुम इस तरह से करके उन्हें टेम्प्ट करते हो। तभी टेम्पटेशन की बात सुन के दुआन उससे बोलता है कि क्या तुम कुछ स्प्रे करना चाहते हो, परफ्यूम वगैरह, अगर तुम करना चाहते हो तो तुम कर सकते हो। तभी सॉन्ग उससे बोलता है कि हाँ ये सेंस बनाता है, तुम्हें कैसे पता इतना सब। तभी दुआन उसे कुछ भी नहीं बोलता। दरअसल वो उसे थोड़ा सा अपना जो माइंड है उसे दूसरी तरफ डिवर्ट करने का कोशिश कर रहा था, लेकिन सॉन्ग का पूरा ध्यान तो लूशो की ओर ही होता है। तभी दुआन देखता है जो सॉन्ग है ना वो इधर उधर अपने फ़ोन को घुमा रहा होता है, वो दरअसल अपनी पिक्चर ले रहा होता है। तो दुआन उससे बोलता है कि क्या तुम यहाँ पर अपनी सेल्फीज ले रहे हो। तो सॉन्ग उससे बोलता है और फिर वो उससे बोलता है कि मैं ना थोड़ी सी पिक्चर लेना चाहता हूँ ताकि मैं अपने जो सिस्टर्स हैं उन्हें शेयर कर सकूँ ग्रुप चैट में। तभी दुआन उससे बोलता है कि क्या क्या तुम उसकी छुपके छुपके फ़ोटोज़ ले रहे हो? तो सैंग उससे बोलता है कि हाँ हमने अग्री किया था जब भी कोई ब्लेसिंग और एडमायरिंग होगी हमारे क्लास मॉनिटर के हैंडसम फेस के बारे में तो हम अकेले नहीं कुछ भी कर सकते, हमें सभी के साथ शेयर करना होगा। अगर हम अकेले अकेले उसके एंजॉय करेंगे तो ये क्राइम होगा। तो सॉन्ग उसे बोलता है कि इसके अलावा इस पोजीशन से ना मैं उसे कैप्चर अच्छे से नहीं कर पा रहा हूँ उसका पूरा फेस, तो क्या शाओदान क्या तुम मेरी हेल्प करोगे? तभी दुआन उसे सीधा मना कर देता है कि नहीं, मुझसे उम्मीद भी मत रखना, मैं ऐसा कुछ भी नहीं करने वाला हूँ। तो सॉन्ग थोड़ा सा उदास हो जाता है। तो दुआन उससे बोलता है कि शाओदान ऐसी किसी भी एक्टिविटी में बिल्कुल भी पार्टिसिपेट नहीं करने वाला, इसके बारे में सोचना भी मत। तो यहाँ पर हमारा जो चैप्टर है वो फिनिश हो जाता है। अभी हम नेक्स्ट चैप्टर की शुरुआत में देखते हैं जो हमारा सॉन्ग है ना वो बोलता है दुआन से कि मुझे पता है कि तुम्हें अभी डॉर्मेट्री में जल्दी ही जाना है, तो तुम्हें क्या पता है कि बेड कैसे बनाते हैं और तुम्हें पता है मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ अगर तुम मेरी हेल्प करोगे उसकी सीक्रेटली पिक्चर क्लिक करने में, और इसके अलावा मैं तुम्हें लगेज ले जाने में भी हेल्प करूँगा। तुम्हें पता है ना हमारी डॉर्मेट्री सिक्स्थ फ्लोर पे है। तभी वहाँ पर जो उसकी बातें सुन के ना दुआन चिढ़ जाता है। तभी उसे सॉन्ग फिर से बोलता है इसके अलावा मैं शन को भी बुलाऊँगा तुम्हारी हेल्प करने के लिए, मूव ऑन होने के लिए। तभी दुआन उसकी इतनी ज़्यादा मतलब बोलने पर और इतना अच्छे ऑफर पर मना नहीं कर पाता और उससे यस में आंसर करता है। तभी दुआन पीछे मुड़ता है और उससे बोलता है कि लूशो मुझे तुम्हारी पिक्चर लेने दो। तो लूशो ना वहाँ उससे बोलता है कि क्यों? तभी जो सॉन्ग है ना चिल्लाता है क्योंकि उसे उम्मीद नहीं थी जो हमारा दुआन है वो डायरेक्टली उससे पूछ लेगा, वो तो सीक्रेटली पिक्चर लेना चाहता था। तभी दुआन ना उसे बोलता है क्योंकि तुम बहुत ज़्यादा गुड लुकिंग हो, हैंडसम हो, इसीलिए मैंने तुम्हारे जितना हैंडसम आदमी आज तक कभी भी नहीं देखा है, इसलिए मैं अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाया और मैं तुम्हारी पिक्चर लेना चाहता हूँ। अगर मैं तुम्हारी पिक्चर नहीं ले पाया ना तो मेरा जो कैमरा है वो सोशल एंजाइटी से सफ़र करेगा आज के बाद। तो जो लूशा है उसे बोलता है सो ब्यूटीफुल। तभी जो सॉन्ग है ना वो सोचता है कि क्या ये अग्री होगा। तभी यहाँ पर जो लूशा है उसे बोल देता है अगर ऐसा हो रहा है तो तुम्हारे कैमरे को सोशली एंशियस होने दो, मैं ऐसा नहीं करने वाला। तो उसकी बात सुन के जो दुआन है ना वो गुस्सा हो जाता है। तभी उसे फिर से बोलता है कि अगर मैंने कहा ना कि मैं तुम्हारी जो ब्यूटी है उसे कैप्चर करना चाहता हूँ तो क्या तुम मुझे चांस दोगे? तो लूशो उसे वो बोलता है और कुछ भी नहीं बोलता। और इधर हम देखते हैं सॉन्ग और जो चैन है उसका रिएक्शन, उन दोनों का रिएक्शन बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि सॉन्ग है ना उसे उम्मीद नहीं थी दुआन है उसे डायरेक्टली बोल देगा। तो यहाँ पर जो लूशा है वो उससे बोलता है ठीक है मैं भी तुम्हारी ब्यूटी को कैप्चर करना चाहता हूँ। तो लूशा की बात सुन के ना जो दुआन है वो उसे कुछ भी नहीं कहता और तभी जो चैन है ना वो उससे बोलता है, उन्हें आइडिया देता है कि क्यों ना तुम दोनों एक साथ पिक्चर लो, इससे अच्छा होगा। तभी वहाँ पर हम थोड़े टाइम के बाद का सीन देखते हैं, हमारी लूशो की पिक्चर आ जाती है और वो ग्रुप में सेंड कर देता है सॉन्ग। और वहाँ पर जो छोटे छोटे प्यारे प्यारे क्यूटीज़ होते हैं ना, ओमेगाज होते हैं ना, वो सभी बहुत ही खुश हो जाते हैं। और एक लड़की बोलती है ओ माय गॉड, सॉन्ग ना वहाँ पर लूहो के सामने बैठा है, सामने वाली सीट में बैठा है, मुझे लगता है उसने ज़रूर पास्ट में कुछ अच्छे काम किए होंगे जिसकी वजह से वो इतने हैंडसम गाय के सामने बैठा है। मैंने तो आज तक कभी इतने हैंडसम गाय के सामने बैठी तक नहीं हूँ। तभी उनमें से दूसरा लड़का ना बोलता है, दूसरा ओमेगा, कि ये आज तक की ली गई सबसे बेस्ट पिक्चर है, सीक्रेट पिक्चर है, इसमें ना उसका पूरा फेस पूरी तरह से विजिबल है, सॉन्ग ऑसम है। तभी वहाँ पर एक लड़की होती है ना, वो कमेंट करते हैं, मुझे नहीं लगता कि ये एक सीक्रेट फ़ोटो है, तुम देखो जो लुशो है ना वो कैमरे की ओर देख रहा है और इसके अलावा मुझे लगता है कि ये ना फ़ोटो किसी और के साथ है और क्रॉप्ड की गई है क्योंकि मैं वहाँ पर किसी की जो बाजू है वो देख पा रही हूँ। तभी हम देखते हैं इवनिंग का सीन। तो हाँ, तो ये जो पिक्चर थी ना वो लुशो की हमारे दुआन के साथ होती है जो कि चैन ने रिकमेंड किया होता है। तभी हम देखते हैं वहाँ पर एक लड़की आती है, उसके साथ उसका बॉयफ्रेंड होता है। उस पिक्चर को देख के ना वो लड़की बोलती है ओ माय गॉड, ये कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल पिक्चर है। उस फोटो को देखते हुए ना वो लड़की सोचती है ये तो बहुत ही ज़्यादा एब्सोल्युटली ब्यूटीफुल वेडिंग पिक्चर है। तभी वो लड़की ना बहुत ही एक्साइटेडली और बहुत ही प्यार से लुशो से बोलते हैं कि ब्रदर लू, क्या आप इस पिक्चर को मुझे भेज सकते हैं? मैं ना ये वाली पिक्चर को रखना चाहती हूँ, मैं आपकी और दुआन के लुक्स की बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, आप दोनों को एक साथ देखना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी और मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा स्वीट ट्रीट है। तभी वो लड़का बोलता है कि तुम क्या चाहते हो, तुम ऐसा क्यों करना चाहते हो? तभी वो बोलता है कि ब्रदर लू प्लीज़ ऐसा मत करना, इसके अलावा अगर आपने ऐसा किया ना तो मेरी गर्लफ्रेंड मेरे बारे में बिल्कुल भी और ज़्यादा केयर नहीं करेगी। तभी हम देखते हैं वो लड़की पीछे मुड़ती है और वहाँ पर जो दुआन है ना वो जा रहा होता है। उसे देख के ना वो लड़की फिर से ब्लश करती है क्योंकि उसे वो बहुत ही हैंडसम लग रहा होता है। तभी वो इन दोनों को एक साथ देखती है, मतलब दुआन और लुशो को, और वो सोचती है कि ये दोनों बिल्कुल परफेक्ट हैं, परफेक्ट मैच हैं। तभी हम देखते हैं लुशो पीछे से देखते हैं दुआन को और उससे बोलता है कि दुआन क्या तुम रिले रेस के लिए रनिंग कर रहे हो? तो फिर दुआन उससे बोलता है कि अगर नहीं तो और कौन। तभी लुशो उससे बोलता है कि हमें ना एक और लड़की की ज़रूरत है, मतलब यहाँ पर गेम खेलने के लिए, तो तुम क्या आ सकते हो? तो फिर चैन जल्दी से मान जाता है, सॉरी दुआन जल्दी से मान जाता है और उससे बोलता है रुको मुझे साइन अप करने दो, और फिर वो गेम में पार्टिसिपेट करते हैं और खेलने लगते हैं। तभी हम देखते हैं वहाँ पर जो लुशो के सामने कैंडीज रखता है दुआन, और फिर वो बोलता है कि ये बहुत ही अच्छी हैं और इसके अलावा मैं पहले भूल गया तुम्हें ये बताना कि तुमने मेरी जो हेल्प की थी ना हाईलाइट करने के लिए पॉइंट्स को, उसके लिए बहुत ही बहुत ही थैंक यू। और वो थैंक यू के तौर पे उसे कैंडीज़ देता है। तो लुशो उसे देखता रहता है और दुआन वहाँ से चला जाता है। तो जैसे ही वो ओपन करता है तो वहाँ पर स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की जो कैंडीज़ रखी होती हैं और वो उसे खा लेता है। लुशो को ऐसे कैंडीज़ खाते हुए ना वो लड़की और लड़का भी देख रहे होते हैं। तो वो लड़की बोलती है कि क्या ये वेडिंग कैंडी है? तो वो लड़का उसे बोलता है कि हनी प्लीज़ ऐसे कहना बंद करो, आप ऐसे इस तरह से उन दोनों का जोक नहीं कर सकती। तभी वो लड़की कुछ नहीं कह पाती। तभी लुशो उसे बोलता है ये ठीक है, उसे डराओ मत। तो उसकी बात सुन के ना जो लड़की है वो काफ़ी हैप्पीली हो जाती है और फिर वो नोटिस करता है उस कैंडी को और वो सोचता है कि ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर है क्योंकि उसे लगता है कि अभी दुआन को स्ट्रॉबेरी फ्लेवर पसंद है। तभी हमारा जो सीन है शिफ्ट होता है और हम मेल डॉर्मेट्री में देखते हैं सिक्स फ्लोर में जो हमारा द्वान है वो वहाँ पर शिफ्ट हो रहा होता है और वहाँ पर जो शन है और जो सॉन्ग है वो उन दोनों की हेल्प कर रहे होते हैं। तभी जो शन है ना वो बोलता है कि तुम उसकी हेल्प क्यों कर रहे हो ऐसे बेड बनाने के लिए। तो सॉन्ग उससे बोलता है कि हमारी डील हुई थी, अगर उसने सीक्रेटली फ़ोटोग्राफ क्लिक करने में मेरी हेल्प की तो मैं उसकी हेल्प करूँगा ऐसे बेड बनाने के लिए। तभी सॉन्ग की बात सुन के ना जो शन है वो बोलता है सीक्रेटली फ़ोटोग्राफ, क्या तुम अभी भी लूशो के बारे में सोच रहे हो? तुम्हें पता है ना उसके कितने ज़्यादा एडमायर्स हैं यहाँ हाई स्कूल में और जो नेबर का स्कूल है वहाँ पर भी। तुम भूल जाओ उसके बारे में, यहाँ पर बहुत ही लंबी लाइन लगी है उसके एडमायर्स की। तभी वहाँ पर सॉन्ग बोलता है कि ठीक है मैं लाइन से बाहर हूँ, लेकिन यहाँ पर एक ऐसा इंसान है जिसके लिए ये चैलेंज हो सकता है। तभी शन उसी बात को नहीं समझता और उससे बोलता है तुम्हारा मतलब क्या है। तभी सॉन्ग ना इशारा करता है दुआन की तरफ और उससे बोलता है कि तुम्हें पता है यहाँ पर कोई ऐसा है जिसके ऊपर क्लास मॉनिटर का मार्क है। उसकी बात सुन के जो शन है उसकी आंखें निकल जाती है, बड़ी बड़ी हो जाती है और वो दुआन को देखने लगता है। तभी हम देखते हैं उसकी बात सुन के ना जो शन है वो दुआन की ओर देखता है और उससे बोलता है माय सन तुम्हें मार्क कैसे किया गया और कब किया गया। तभी दुआन उससे बोलता है अपने आप को करेक्ट करो, तुम मुझे डैड बोलो, मैं तुम्हारा डैड हूँ। तभी जो शन है ना दुआन को देखते हुए उससे बोलता है कि व्हाट द हेक, जो लूशो क्या वो क्रेज़ी हो गया है, वो आखिर चाहता क्या है, वो तुम्हारे जैसे थ्रिल पर्सन के साथ ऐसे कैसे मतलब देख सकता है, ऐसे कैसे मार्क कर सकता है। तभी दुआन उससे बोलता है मुझे स्ट्रेस डिसऑर्डर हुआ था और उसकी और मेरी कंपेटिबिलिटी हाई है, तो ट्रीटमेंट के लिए मुझे ऐसा करना पड़ा और इसके अलावा इसमें गलती क्या है, मैं उसे अभी भी मार सकता हूँ, उसे बीट कर सकता हूँ। तभी शन उससे बोलता है लेकिन क्या तुम श्योर हो उसकी अदर इंटेंशन नहीं है तुम्हारी तरफ। तभी सॉन्ग उसे बोलता है एक्चुअली मैं भी यही कहना चाहता था, क्लास मॉनिटर ऐसा नहीं है जो कि कुछ ऐसा वैसा करे, मतलब किसी को मार करे। तुम उसकी ओर देखो, वो हमेशा दूसरों को रिजेक्ट कर देता है, वो कब से ऐसे सॉफ्ट हार्टेड होने लगा। तभी शन उससे बोलता है कि रियली तुम उसे प्रोवोक मत करो, तुम्हारे बीच का जो गैप है वो काफ़ी ज़्यादा है, इसके अलावा तुम केयरफुल रहना, अगर तुम केयरफुल नहीं रहे तो एंड में तुम ही हर्ट होगे। तो दुआन उससे बोलता है तुम लोग ओवर थिंक कर रहे हो, तुम्हें पता है हम मुझे मार्क कैसे मिला, मतलब जो मेरी नेक पे मार्क था ना वो कैसे आया। तभी उन दोनों के कान खड़े हो जाते हैं और वो सुनना चाहते हैं। तभी दुआन गुस्से में उन्हें पीछे से मुड़ के बोलता है क्योंकि मैंने उसे डैडी बोला था इसलिए उसने मुझे मार्क करने के लिए राज़ी हुआ। तो यहाँ पर हमारा जो चैप्टर है ना वो फिनिश हो जाता है। तो नेक्स्ट चैप्टर में हम देखेंगे कि उन दोनों का रिएक्शन क्या है ये बात सुनने के बाद। एंड आई होप आपको अच्छी लगी होगी ये वीडियो। तो मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, बाय।